नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Drishti IAS की इस नई वीडियो में। जैसा कि आप लोग जानते हैं, UPSC Prelims परीक्षा जून महीने में होने वाली है और इस परीक्षा को ध्यान में रखते हुए हमने आपके लिए एक सीरीज की शुरुआत की है जिसका नाम है target UPSC prelims 2024 current affairs revision series. इस रिवीजन सीरीज के माध्यम से हम विभिन्न खंडों के अंतर्गत एक वर्ष की तमाम घटनाओं को समेटने का प्रयास करेंगे ताकि आपकी तैयारी संपूर्णता प्राप्त कर सके और आप अपने एग्जामिनेशन में बेहतर परफॉर्मेंस कर सकें। आज हम जिस खंड पर बात करने वाले हैं वो अंतर्राष्ट्रीय संबंध खंड से जुड़ा हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर पहला एपिसोड हमारा आ चुका है, इस प्रकार से ये दूसरा एपिसोड है। हमें उम्मीद है कि इस पूरी सीरीज से आप लाभ उठा रहे होंगे। तो चलिए आज के एपिसोड की शुरुआत करते हैं और आज की अपनी पहली खबर देखते हैं। आज की पहली खबर जो हमारी जुड़ी हुई है वो भारत और फिलीपींस संबंध से जुड़ी हुई है। भारत और फिलीपींस संबंध विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाते हैं, खास तौर से साउथ चाइना सी में जिस तरह की घटनाएं चल रही हैं और जिस प्रकार से साउथ चाइना सी को लेकर के चाइना लगातार असर्टिव होता जा रहा है अपने अधिकारों को लेकर, उसके संबंध में भारत और फिलीपींस के संबंध विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाते हैं। सबसे पहले फिलीपींस की अवस्थिति को देखते हैं। फिलीपींस एक द्वीपीय देश के रूप में आप परिभाषित कर सकते हैं और इसका जो सबसे बड़ा द्वीप है वो उत्तर में स्थित लुजोन है और लुजोन द्वीप में ही इसकी राजधानी मनीला स्थित है। इसके अलावा मिंडानाओ द्वीप है जो दूसरे नंबर पर सबसे बड़ा द्वीप है। इसके दक्षिण में सेलेब सी, दक्षिण पश्चिम में सुलू सी और इसके जो पूर्वी भाग में, पश्चिम भाग में है साउथ चाइना सी पड़ता है। साउथ चाइना सी की जो अवस्थिति है, आप जानते हैं कि पिछले कुछ समय से लगातार चाइना साउथ चाइना सी को लेकर के असर्टिव होता जा रहा है और साउथ चाइना सी को लेकर के उसके Vietnam, Malaysia, Brunei Darussalam, Philippines जैसे देशों से लगातार किसी न किसी प्रकार के संघर्ष चल रहे हैं। हाल ही में एक महत्वपूर्ण मुद्दा आया था जब फिलीपींस अपने अधिकारों को लेकर के अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता न्यायालय में चला गया था और फिलीपींस के हक में ही मध्यस्थता न्यायालय ने अपना निर्णय सुनाया था, लेकिन उस निर्णय को चीन ने मानने से इनकार कर दिया था। तो जैसे जैसे साउथ चाइना सी में चीन अपने अधिकारों को लेकर असर्टिव होता जा रहा है, वैसे वैसे दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के साथ उसके संबंधों में भी तनाव देखा जा रहा है। ऐसे में भारत और फिलीपींस के संबंध विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाते हैं। हाल ही में पिछले साल भारतीय विदेश मंत्री और फिलीपींस के समकक्ष के बीच एक संयुक्त आयोग की पांचवी बैठक हुई है। दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय सहयोग को बढ़ाने के अंतर्गत भारत और फिलीपींस समुद्री सुरक्षा पर विशेष बल देने के साथ साथ रक्षा सहयोग को बढ़ाने के अंतर्गत विभिन्न विकल्पों पर विचार कर रहे हैं। इन विकल्पों पर विचार क्यों किया जा रहा है, अभी आपको इसकी पृष्ठभूमि बता दी गई है। इस बैठक के प्रमुख बिंदु क्या रहे हैं उसको ठीक से जानने का प्रयास करते हैं। सबसे महत्वपूर्ण है रक्षा सहयोग। रक्षा सहयोग अगर दोनों देशों के बीच बढ़ता है तो हिंद प्रशांत महासागर का जो पूरा क्षेत्र है उसमें एक स्थिरता डेवलप करने में मदद मिलेगी, खास तौर से चीन के रवैये को देखते हुए।
इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण बात यह आती है कि दोनों देश रक्षा के अंतर्गत गहरी रुचि रखते हैं इन संबंधों को आगे बढ़ाने के अंतर्गत, और रक्षा एजेंसियों के बीच नियमित या उन्नत आधिकारिक स्तर की बातचीत इसमें शामिल है। मनीला में एक निवासी रक्षा अताशे कार्यालय खोलना और फिलीपींस की रक्षा आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए भारत द्वारा रियायती ऋण सुविधा प्रदान करना इन रक्षा वार्ताओं के बीच प्रमुख बिंदु रहे हैं। दूसरे संबंधों के अंतर्गत अगर आप देखेंगे तो समुद्री सुरक्षा, क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे भी विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाते हैं। जब हम समुद्री सुरक्षा की बात करते हैं तो समुद्री सुरक्षा में दोनों देशों का जो लक्ष्य है वो समुद्री डोमेन जागरूकता, यानी जो मैरीटाइम डोमेन अवेयरनेस है, उसकी क्षमताओं को बढ़ाने के लिए संयुक्त गश्त और सूचना के आदान प्रदान के अंतर्गत जो सहयोग किया जाना चाहिए उस पर यह पूरी वार्ता टिकी हुई है। क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों के अंतर्गत आपको जैसा अभी बताया गया कि साउथ चाइना सी में जिस प्रकार से असर्टिव होता जा रहा है चाइना, उसके लिए जरूरी है कि हिंद प्रशांत महासागर में किसी भी प्रकार का अस्थिर वातावरण न बने, तो दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के साथ भारत का सहयोग स्थापित होना विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाता है। इस बैठक में विवादों के शांतिपूर्ण समाधान और अंतर्राष्ट्रीय कानून की आवश्यकता पर भी जोर दिया गया। अगर किसी भी क्षेत्र में आप स्वतंत्र नौवहन प्रणाली को अपनाना चाहते हैं, खासतौर से जिस प्रकार से प्रशांत महासागर और हिंद महासागर को जोड़ने का एक प्रमुख व्यापारिक मार्ग साउथ चाइना सी से होकर के गुजरता है, तो इसमें नौवहन प्रणाली को सुगम बनाने के लिए, पूरी तरह से स्वतंत्र रखने के लिए, पारदर्शी रखने के लिए जरूरी है कि अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का ठीक तरह से पालन हो और उसी के अंतर्गत संयुक्त राष्ट्र समुद्री कानून अभिसमय, जिसे यूएन क्लोज के नाम से भी जाना जाता है, उसके तहत सभी नियमों का पालन और प्रतिबद्धता आवश्यक हो जा सकती है ताकि दक्षिण चीन सागर के जो पूरा नौवहन प्रणाली है उसमें सुगमता बनी रहे, उसकी एक पारदर्शी प्रणाली बनी रहे नौवहन प्रणाली के अंतर्गत। भारत भारत और फिलीपींस के संबंधों की अगर आप व्यापक रूप से चर्चा करेंगे तो उसमें यही महत्वपूर्ण बिंदु आते हैं कि हिंद प्रशांत क्षेत्र में दो लोकतांत्रिक देश ये हैं और स्वतंत्र, खुले और स्थिर क्षेत्र के महत्व पर जोर देते हुए हिंद महाप्रशांत क्षेत्र के प्रति समान दृष्टिकोण भी साझा करते हैं। अगर भारत और फिलीपींस के दोनों देशों के बीच राजनीतिक संबंधों की बात करते हैं तो इन राजनीतिक संबंधों की शुरुआत राजनयिक संबंधों की स्थापना के तुरंत बाद हो गई थी। जो फिलीपींस को स्वतंत्रता प्राप्त हुई वो 1946 में स्वतंत्रता प्राप्त हुई और भारत को 1947 में। उसके बाद दोनों देशों के बीच जो औपचारिक रूप से राजनयिक संबंध स्थापित हुए वो 26 नवंबर उन्नीस से ही स्थापित हैं। तो भारत और फिलीपींस के बीच जो राजनीतिक संबंध है उनकी शुरुआत बहुत प्रारंभ में ही हो गई थी दोनों देशों की आजादी के बाद। भारत ने उन्नीस सौ बानवे में लुक ईस्ट पॉलिसी की शुरुआत की थी और लुक ईस्ट पॉलिसी के अंतर्गत फिलीपींस एक महत्वपूर्ण साझेदार था और इसी के लिए इसी को ध्यान में रखते हुए इस साझेदारी में लगातार वृद्धि के प्रयास किए गए, इन संबंधों को बढ़ाने का आगे प्रयास किया गया ताकि क्षेत्रीय संबंधों के विकास को एक दिशा प्रदान की जा सके। भारत ने 2014 में नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट आने के बाद लुक ईस्ट पॉलिसी को और ज्यादा विस्तारित करने के लिए, उसे और ज्यादा तीव्र करने के लिए, उसके विस्तार को बढ़ाने के लिए एक्ट ईस्ट पॉलिसी की शुरुआत की और इस पॉलिसी के तहत भी भारत फिलीपींस संबंधों में राजनीतिक सुरक्षा के साथ साथ व्यापार, उद्योग आदि क्षेत्रों में आपको विविधता देखने को मिलेगी। अगर दोनों देशों के बीच आप आर्थिक संबंधों की बात करें तो वर्ष 2022 में 3 बिलियन अमेरिकी डॉलर का व्यापार दोनों देशों के बीच हुआ है और फिलीपींस का 15वां सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार भारत है। अगर फिलीपींस के बारे में सामान्य जानकारी हम हासिल करने का प्रयास करते हैं तो फिलीपींस दक्षिण पूर्व एशिया में स्थित एक द्वीप समूह है जिसकी सीमा पूर्व में फिलीपींस सागर, अगर आप देखेंगे तो ये फिलीपींस सागर है, पूर्व में उससे घिरा हुआ है, पश्चिम में ये दक्षिण चीन सागर से घिरा घिरा है और दक्षिण में सेलेब सी और इसके दक्षिण पश्चिम में सुलू सी भी पड़ता है। फिलीपींस में टोटल मिलाकर के 7,641 द्वीप हैं, जिनमें लुजोन और मिंडानाओ सबसे बड़े द्वीप है। लुजोन में ही इसकी राजधानी स्थित है और जैसा कि आप यहाँ पर इसकी अवस्थिति देख सकते हैं। आज की अगली खबर की अगर हम बात करें तो वो शंघाई सहयोग संगठन से जुड़ी हुई है। शंघाई सहयोग संगठन इसलिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाता है कि पिछले वर्ष भारत ने ही इसका वर्चुअल शिखर सम्मेलन का आयोजन किया था, तो इसके बारे में भी सामान्य तथ्यों को जानने का प्रयास करेंगे। इस सम्मेलन में वैश्विक हितों में अधिक प्रतिनिधित्व और बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था के गठन का आह्वान किया गया। एससीओ अपने आप में एक बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था का संकेत करता है और उस विश्व व्यवस्था से आगे बढ़ने की बात करता है जहां पर अमेरिका के नेतृत्व में एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था के आधार पर ही सभी नियम कायदों का निर्माण होता था। एससीओ उसके विकल्प के रूप में एक बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था का निर्माण की बात करता है और साथ ही अलग-अलग वैश्विक संगठनों में अलग-अलग देशों के प्रतिनिधित्व को भी बढ़ाने की बात करता है। For example, United Nation Security Council में ये न केवल एशिया के और साउथ अमेरिका के देशों के प्रतिनिधित्व की बात करता है बल्कि अफ्रीका के प्रतिनिधित्व की भी बात करता है और अलग-अलग अंतर्राष्ट्रीय संगठनों को और अधिक प्रतिनिधिक बनाने की बात करता है। तेईसवें शिखर सम्मेलन के दौरान यानी वर्ष 2023 में जो शिखर सम्मेलन हुआ, ईरान को आधिकारिक तौर पर इसके नौवें सदस्य के रूप में सदस्यता प्रदान की कर, कर दी गई। अगर हम इसके सदस्यों की बात करें तो आप जानते होंगे कि जो शंघाई सहयोग संगठन है, इसकी शुरुआत वर्ष 2001 से पहले ये शंघाई फाइव के नाम से जाना जाता था। शंघाई फाइव में चीन और रशिया का नेतृत्व था और इसके अलावा इसमें मध्य एशिया के तीन देश शामिल थे। उसके बाद इसका धीरे धीरे विस्तार होता चला गया और इसमें मध्य एशिया का चौथे देश को शामिल कर लिया गया। मध्य एशिया के चौथे देश को शामिल करने के साथ इसमें 2017 में भारत और पाकिस्तान को शामिल किया कर लिया गया और इसके अलावा अब इसमें वर्ष 2023 में ईरान को भी शामिल कर लिया गया। ये जो पूरी स्थिति है शंघाई सहयोग संगठन के एक क्षेत्रीय विस्तार को दिखाती है। ये पूरा जो मैप है ये शंघाई सहयोग संगठन के विस्तार की एक रूपरेखा आपके सामने प्रस्तुत करता है। एससीओ की अध्यक्षता जो वर्ष 2023 में भारत ने की, इसकी जो थीम थी वो थी सुरक्षित शंघाई सहयोग संगठन की ओर, टुवर्ड्स अ सिक्योर एससीओ। जो सिक्योर शब्द है ये भारतीय प्रधानमंत्री द्वारा 2018 में आयोजित शंघाई सहयोग संगठन किंगदाओ शिखर सम्मेलन में दिया गया था। तो इस सिक्योर शब्द की फुल फॉर्म जानना और इसके मायने को जानना भी विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाता है। सिक्योर शब्द में जो एस शब्द है, भारतीय प्रधानमंत्री द्वारा ही इसको विस्तार दिया गया था, इसकी रूपरेखा प्रस्तुत की गई थी। सिक्योर का मतलब है सिक्योरिटी फॉर सिटीजन, सभी नागरिकों की सुरक्षा तय करना। ई फॉर इकोनॉमिक डेवलपमेंट, आर्थिक विकास के माध्यम से नागरिकों के जीवन स्तर को ऊपर उठाना। C for connectivity in the region, region में यानी क्षेत्र में कनेक्टिविटी का प्रयास करना, चाहे वो ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी हो, चाहे वो सड़कों और रेल के माध्यम से कनेक्टिविटी को स्थापना स्थापित करना हो। You for unity यानी सहयोग, शंघाई सहयोग संगठन में एक एकता का निर्माण करना। R for respect for sovereignty and integrity, विभिन्न देशों की संप्रभुता और एकता और अखंडता की रक्षा करना। और इसको विशेष रूप से महत्वपूर्ण माना जाता है क्योंकि जिस प्रकार से हाल फिलहाल में चीन द्वारा भारत के अलग अलग क्षेत्रों में इनकर्जन की घटनाएं देखी गई हैं, उसमें ये विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाता है किसी देश की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करना, उसका सम्मान करना। E for environment protection, environment protection विशेष रूप से महत्वपूर्ण है क्योंकि जलवायु परिवर्तन एक उभरती हुई समस्या है और इसके प्रभाव बहुत व्यापक हो, हो सकते हैं आने वाली पीढ़ियों पर। इसलिए जलवायु परिवर्तन के प्रति अपनी जिम्मेदारियों को समझने के लिए ई फॉर एनवायरमेंट प्रोटेक्शन जैसी अवधारणाओं को प्रस्तुत किया गया है। अगर हम आगे शंघाई सहयोग संगठन के बारे में सामान्य जानकारी हासिल करें तो ये एक अंतर सरकारी संगठन है, यानी इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। सुरक्षा, अर्थव्यवस्था और संस्कृति जैसे क्षेत्रों में अपने सदस्य देशों के बीच सहयोग बढ़ाने का प्रयास करता है। वर्ष 2001 में एससीओ के गठन से पहले कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, रूस और ताजिकिस्तान शंघाई फाइव के सदस्य हुआ करते थे। यानी इसमें तीन, तीन मध्य एशियाई देश थे और चीन और रशिया शामिल थे, पांच देश थे 2001 से पहले। 2001 में इसको शंघाई सहयोग संगठन के रूप में स्थापित कर दिया गया और 2017 में भारत और पाकिस्तान इसके सदस्य बने। उस समय पर्यवेक्षक देश के रूप में ईरान और बेलारूस को शामिल किया गया था, लेकिन वर्ष 2023 में ईरान को एक सदस्य के रूप में स्वीकार कर लिया गया। ये इसका सामान्य तथ्य थे शंघाई सहयोग संगठन के। वर्ष 2023 में एक और घटना विशेष रूप से महत्वपूर्ण रही और वो है कोसोवो सर्बिया संघर्ष। सर्बिया के बारे में आपको विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए कि जैसे जैसे उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का विघटन 15 देशों में हुआ और उसमें 15 देशों में सबसे बड़ा जो देश है वो रूस उभरा। इसके अलावा इस घटना के बाद पूर्वी यूरोप के देशों में बहुत बड़े स्तर पर परिवर्तन देखे गए। इन्हीं परिवर्तनों में यूगोस्लाविया का विघटन भी था। यूगोस्लाविया के विघटन की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हो गई थी, जिसके माध्यम से जो बड़ा देश, सबसे बड़ा देश उभर करके आया उस क्षेत्र में सर्बिया आया। लेकिन सर्बिया में भी अलग-अलग तरह के जातीय संघर्ष लगातार चलते रहे। इन्हीं जातीय संघर्षों में एक संघर्ष था अल्ब, अल्ब, अल्बानियाई समुदाय और सर्ब समुदायों के बीच। इस संघर्ष का ही नतीजा है कि हमें वर्ष 2008 में एक नए राष्ट्र के घोषणा भी देखने को मिलती है कोसोवो के रूप में। तो सर्बिया और कोसोवो के संघर्ष की जो पृष्ठभूमि है वो 1990 के दशक से है। हाल में ये संघर्ष इसलिए विशेष रूप से चर्चा में रहा क्योंकि जून 2023 की शुरुआती दिनों में सर्बियाई प्रदर्शनकारियों और नाटो यानी नॉर्थ एटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन शांति सैनिकों के बीच कोसोवो में संघर्ष हुआ, जिसमें 60 से अधिक लोग घायल हो गए और पिछले एक दशक में ये सबसे गंभीर हिंसा का उदाहरण है। तनाव का कारण क्या था? तनाव का कारण था जो उत्तरी कोसोवो का क्षेत्र है, अगर आप इसे नक्शे के माध्यम से देखें तो ये सर्बिया की अवस्थिति है और आप इसे कह सकते हैं कि ये यूरोप के दक्षिण पूर्वी हिस्से में पड़ता है और सर्बिया के ही दक्षिणी हिस्से में कोसोवो की अवस्थिति है। यहाँ पर आप इसे बड़े नक्शे में इस प्रकार से देख सकते हैं, ये कोसोवो की अवस्थिति है और इसके यहाँ अल्बानिया पड़ता है और उत्तर में सर्बिया इसका पड़ता है। ये देश पड़ते हैं। और इसमें तनाव का कारण क्या रहा कि जो उत्तरी कोसोवो का क्षेत्र है उसमें सर्ब समुदाय और अल्बानियाई लोगों के बीच बड़े जातीय और राजनीतिक विभा-, विभाजन उपस्थित है और उसी के कारण ये एक तनाव का अनुभव करता है। उत्तरी कोसोवो में बहुमत बनाने हेतु सर्ब समुदाय ने अल्बानियाई महापौरों को स्थानीय परिसरों में प्रभार लेने से रोकने का प्रयास किया। सर्ब समुदाय ने अप्रैल 2023 में स्थानीय चुनावों का बहिष्कार कर दिया था, जिसके परिणाम स्वरूप तीन प्रतिशत, तीन दशमलव पांच प्रतिशत से भी कम मतदान वहां पर हुआ और सर्ब समुदाय ने चुनाव परिणामों को नाजायज के रूप में खारिज कर दिया, उन परिणामों को स्वीकार नहीं किया और उसके बाद यह संघर्ष लगातार बढ़ता चला गया। इसकी एक सामान्य भौगोलिक अवस्थिति के बारे में आपने देख लिया है यहाँ पर।
और इसके बारे में कुछ और जानने का प्रयास करते हैं। सर्बिया एक लैंडलॉक देश है जो हंगरी, रोमानिया और बुल्गारिया के साथ सीमा साझा करता है। आप देख सकते हैं ये सर्बिया है। इसके उत्तर पूर्वी क्षेत्र में रोमानिया है, उत्तरी क्षेत्र में हंगरी है। अगर इसके पश्चिमी क्षेत्र की बात करें तो क्रोएशिया, बोस्निया हर्जेगोविना, मॉन्टेनेग्रो और बिल्कुल दक्षिण में कोसोवो की अवस्थिति है। कोसोवो भी एक प्रकार से लैंडलॉक क्षेत्र ही है और सर्बिया के दक्षिण पश्चिम में इसको स्थित माना जाता है। सामान्यतः जो इसकी अवस्थिति है वो दक्षिण की ही अवस्थिति है। उत्तरी मैसेडोनिया, मैसिडोनिया, अल्बानिया और मॉन्टेनेग्रो के साथ ये सामा, सीमा साझा करता है और सर्ब समुदाय के लोग कोसोवो को अपने राष्ट्र का जन्म स्थान भी मानते हैं। कोसोवो ने वर्ष 2008 में सर्बिया से स्वतंत्रता की घोषणा की थी, लेकिन सर्बिया कोसोवो को राज्य का राज्य, स्वतंत्र राज्य के दर्जे की मान्यता प्रदान नहीं करता है। कोसोवो कैसा क्षेत्र है? एक ऐसा क्षेत्र है जहां विभिन्न जातीय और धार्मिक पृष्ठभूमि का प्रतिनिधित्व करने वाले सर्ब समुदाय के लोग और अल्बानियाई सदियों से रह रहे हैं। कोसोवो में रहने वाले, कोसोवो में 1.8 मिलियन लोग हैं, जिसमें से बयानवे प्रतिशत अल्बानियाई हैं और केवल 6 प्रतिशत सर्बियाई हैं। बाकी अगर जातीय समुदायों की बात करें तो आप इसमें बोस्नियाक्स, गोरान, तुर्क और रोमा लोगों को भी देखेंगे। सर्ब मुख्य रूप से पूर्वी रूढ़िवादी ईसाई हैं, जबकि कोसोवो में जो अल्बानियाई समुदाय है ये मुख्य रूप से मुस्लिम समुदाय है। अन्य अल्पसंख्यक समूहों में जैसे आपको बताया गया बोस्नियाई हैं, तुर्क शामिल हैं और इसके अलावा सर्ब सर्बिया में बहुसंख्यक हैं। सर्बिया में जो बहुसंख्यक हैं वो सर्ब लोग हैं, लेकिन जो इसका कोसोवो क्षेत्र पड़ता है उसमें बहुसंख्यक अल्बिया, अल्बानियाई समुदाय के लोग हैं, क्योंकि उनकी जो संख्या है वो बानवे प्रतिशत है। ये इसके बारे में कुछ सामान्य स्थिति थी। वर्तमान स्थिति क्या है कि कोसोवो ने वर्ष 2008 में स्वतंत्रता की घोषणा कर दी थी और सर्बिया अभी भी इसे सर्बिया का ही एक अभिन्न अंग मानता है। भारत, चीन और रूस कोसोवो को एक अलग देश के रूप में मान्यता प्रदान नहीं करते हैं, जबकि अमेरिका, यूरोपीय संघ जैसे देश और इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया और जापान देश भी इसे अलग देश के रूप में मान्यता प्रदान करते हैं। संयुक्त राष्ट्र के एक सौ तिरानवे देशों में से कुल निन्यानवे देश ऐसे हैं जो कोसोवो की, कोसोवो की स्वतंत्रता को मान्यता प्रदान करते हैं। कोसोवो की स्वतंत्रता को भारत मान्यता प्रदान नहीं करता, तो इसके कुछ ना कुछ कारण होंगे और इसके तीन प्रमुख कारण हैं। वे तीन प्रमुख कारण क्या हैं? क्योंकि कोसोवो कुछ एक राष्ट्र के रूप में कुछ सिद्धांतों को पूरा नहीं करता। किन सिद्धांतों को पूरा नहीं करता? ये एक परिभाषित क्षेत्र की मान्यता को पूरा नहीं करता, साथ ही लोगों द्वारा स्वीकृत विधिवत गठित सरकार भी यहां पर नहीं है, भारत का ये तर्क है। और साथ ही शासन पर प्रभावी नियंत्रण भी स्थापित नहीं है। और भारत इन तीन सिद्धांतों के आधार पर कोसोवो को एक स्वतंत्र देश के रूप में मान्यता प्रदान नहीं करता।
इसके अलावा कुछ अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं हैं जैसे यूनेस्को है, एपोस्टिल कन्वेंशन है और अंतर्राष्ट्रीय विवादों के निपटान हेतु प्रशांत कन्वेंशन है। इसके अलावा एगमोंट ग्रुप और फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट्स भी कोसोवो की सदस्यता का विरोध करते हैं। भारत द्वारा कोसोवो को मान्यता नहीं देने का एक सबसे प्रमुख कारण ये माना जाता है कि भारत और सर्बिया के ऐतिहासिक संबंध हैं और ये संबंध मैत्रीपूर्ण है, काफी दीर्घकालिक संबंध है और इसी को ध्यान में रखते हुए भारत सर्बिया की ही संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता का समर्थन करता है और कोसोवो को एक अलग राष्ट्र के रूप में मान्यता नहीं देता है। ये कुछ सामान्य तथ्य थे। एक और संधि विशेष रूप से महत्वपूर्ण रही वर्ष 2023 में। ये बाह्य अंतरिक्ष से जुड़ी हुई संधि है और संयुक्त राष्ट्र ने इस संधि की एक रूपरेखा प्रस्तुत करने का प्रयास किया है ताकि बाह्य अंतरिक्ष राष्ट्र में जिस प्रकार से उपग्रहों का बाह्य अंतरिक्ष के क्षेत्र में प्रक्षेपण हो रहा है तो एक आप कह सकते हैं कि बाह्य अंतरिक्ष में मलबा की एक समस्या बहुत तेजी से उभरती हुई समस्या है। इसी को ध्यान में रखते हुए जून 2023 में संयुक्त राष्ट्र ने for all humanity the future of outer space governance शीर्षक से एक संक्षिप्त नीति जारी की है, जिसमें शांति, सुरक्षा और बाह्य अंतरिक्ष हथियारों की होड़ की रोकथाम सुनिश्चित करने के लिए एक नई संधि की सिफारिश की गई है। यह सिफारिश सितंबर 2024 में न्यूयॉर्क में होने वाले UN summit for the of the future से पहले की गई है और इस सम्मेलन का जो उद्देश्य है, इस सम्मेलन का उद्देश्य बहुपक्षीय समाधानों को सुविधाजनक बनाना और भविष्य की चुनौतियों का समाधान करने के लिए वैश्विक शासन को, यानी जो ग्लोबल गवर्नेंस है, उसको मजबूत बनाना है। इससे पहले ही इस पर विचार करने के लिए इस संधि का एक रूपरेखा को प्रस्तुत करने का प्रयास किया गया है। आप जानते हैं कि पिछले कुछ दशकों में उपग्रह प्रक्षेपणों में बहुत तेजी से वृद्धि हुई है और सरकार और निजी क्षेत्र दोनों की इसमें भागीदारी रही है। इसके कुछ आंकड़ों को अगर हम देख लेंगे तो हमें स्पष्ट हो जाएगा कि बाह्य अंतरिक्ष क्षेत्र में जो सबसे बड़ी समस्या धीरे-धीरे उभरती जा रही है वो है मलबा की समस्या। यानी जिस तेजी से उपग्रहों का प्रक्षेपण हो रहा है तो बाह्य अंतरिक्ष क्षेत्र में मलबा की समस्या भी उभरती चली जा रही है। जैसे साल 2013 में 210 नए उपग्रह लॉन्च किए गए थे, जिनकी संख्या वर्ष 2019 में बढ़कर 600 हो गई। वर्ष 2020 में 1200 उपग्रहों को प्रक्षेपित किया गया और उसी प्रकार से 2022 में 2470 उपग्रहों को प्रक्षेपित किया गया। जैसे जैसे इन उपग्रहों का काम समाप्त हो जाता है तो ये अंतरिक्ष में एक मलबा का निर्माण करते हैं और नए उपग्रहों के लिए एक ट्रेजेक्टरी की समस्या भी भविष्य में पैदा कर सकते हैं और इसी को कहते हैं बाह्य अंतरिक्ष के क्षेत्र में मलबा की समस्या या कचरा की समस्या। इसी के समस्या के समाधान के लिए संयुक्त राष्ट्र ने कुछ सिफारिशें की हैं। ये सिफारिशें क्या है? ये शांति और सुरक्षा के लिए नई संधि से जुड़ी हुई है।
संयुक्त राष्ट्र का कहना है कि शांति, सुरक्षा और बाह्य अंतरिक्ष में हथियारों की होड़ को प्रतिबंधित करने के लिए संवाद स्थापित किया जाना चाहिए, यानी डायलॉग स्थापित करना चाहिए और एक नई संधि के विकास की सिफारिश ये करता है। संधि जो है ये उभरते हुए खतरों को दूर करने और साथ ही उत्तरदायी यानी अकाउंटेबल अंतरिक्ष गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मानदंड, नियम और सिद्धांत की स्थापना करने का प्रयास करती है। अगर हम समन्वित अंतरिक्ष स्थिति स्थितिजन्य जागरूकता की बात करते हैं तो सदस्य देशों से आग्रह किया गया है कि वह अंतरिक्ष स्थितिजन्य जागरूकता और अंतरिक्ष घटनाओं के समन्वय के लिए एक प्रभावी ढांचे की स्थापना करें। क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब ये हुआ कि अगर अलग-अलग देश उपग्रहों के प्रक्षेपण में कोऑर्डिनेशन स्थापित करेंगे तो वो किसी न किसी प्रकार की जो भविष्य में आने वाली समस्या है अंतरिक्ष मलबे की, उसे सुलझाने में ज्यादा कामयाब हो जाएंगे और इसलिए कोऑर्डिनेशन स्थापित होना विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाता है। अंतरिक्ष संचालन की सुरक्षा और संरक्षा में इस तरह का कोऑर्डिनेशन महत्वपूर्ण बढ़ोतरी करेगा। अंतरिक्ष मलबे को हटाने हेतु कुछ रूपरेखा भी प्रस्तुत की गई है और संयुक्त राष्ट्र ने विधिक और वैज्ञानिक दोनों पहलुओं पर विचार किया है, यानी इसका एक स्टैट्यूटरी स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए और इसकी साइंटिफिक स्ट्रक्चर, साइंटिफिक पहलू जो इससे जुड़े हुए हैं उन सभी पर विचार करते हुए अंतरिक्ष मलबे को हटाने के लिए कुछ स्टैंडर्ड्स तय किए हैं, कुछ मानदंड तय किए हैं और कुछ सिद्धांतों के विकास की मांग की है। इसके तहत विशेष रूप से चंद्रमा और अन्य खगोलीय पिंडों पर अंतरिक्ष संसाधनों के अन्वेषण, दोहन और उपयोग के लिए एक प्रभावी रूपरेखा की सिफारिश इसके अंतर्गत की गई है। बाह्य अंतरिक्ष की अगर हम बात करें तो उसके सामान्य तथ्यों को भी जान लेना चाहिए कि वस्तुतः बाह्य अंतरिक्ष होता क्या है। बाह्य अंतरिक्ष में कचरे की समस्या को हमने समझ लिया है, लेकिन बाह्य अंतरिक्ष की सामान्य तौर से परिभाषा क्या मानी जाती है? बाह्य अंतरिक्ष में अंतरिक्ष अथवा आकाशीय अंतरिक्ष के रूप में भी इसको जाना जाता है। पृथ्वी के वायुमंडल से परे, यानी पृथ्वी का जो एटमॉस्फेयर है उससे परे और आकाशीय पिंडों के बीच विशाल विस्तार को ये सामान्य तौर से बताता है, उसी को संदर्भित करता है। ये एक निर्वात की स्थिति को भी इंगित करता है, पृथ्वी के वायुमंडल से परे जो मौजूद है तथा पूरे ब्रह्मांड में अनिश्चित विस्तार तक फैला हुआ है। बेहद कम घनत्व की स्थिति यहाँ पर है और बेहद कम दबाव इस क्षेत्र में आपको देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ वायु एवं अन्य वायुमंडलीय तत्वों की अनुपस्थिति बाह्य अंतरिक्ष की विशेषता है। संयुक्त राष्ट्र संधियों की अगर हम बात करते हैं तो इन संधियों को आमतौर पर बाह्य अंतरिक्ष पर पांच संयुक्त राष्ट्र संधियों के नाम से भी जाना जाता है। कौन-कौन सी पांच संयुक्त राष्ट्र संधियां हैं जो बाह्य अंतरिक्ष पर स्थित हैं? बाह्य अंतरिक्ष संधि उन्नीस सौ सड़सठ, 1967, ये चंद्रमा और अन्य खगोलीय पिंडों सहित बाह्य अंतरिक्ष की खोज और उपयोग में देशों की गतिविधियों को नियंत्रित करने के सिद्धांतों पर एक संधि है। इसी प्रकार से बचाव समझौता उन्नीस सौ अड़सठ भी है, जिसमें अंतरिक्ष यात्रियों की बचाव, अंतरिक्ष यात्रियों की वापसी और बाह्य अंतरिक्ष में प्रक्षेपित वस्तुओं की वापसी पर यह समझौता किया गया है। इस समझौता कब किया गया था? उन्नीस सौ अड़सठ में ही समझौता किया गया था।
अगर हम एक और समझौते की बात करें पांच में से, तो वो समझौता है दायित्व अभिसमय नाइनटीन सिक्सटी, नाइनटीन सेवेंटी टू, उन्नीस सौ बहत्तर, अंतरिक्ष वस्तुओं के कारण होने वाली क्षति अंतर्राष्ट्रीय उत्तरदायित्व पर एक कन्वेंशन को अभिव्यक्त करता है। वहीं पंजीकरण अभिसमय उन्नीस सौ छिहत्तर बाह्य अंतरिक्ष में लॉन्च की गई वस्तुओं के पंजीकरण की व्यवस्था करता है, उसी पर एक कन्वेंशन है, उसी पर एक अभिसमय है। द मून एग्रीमेंट 1979 चंद्रमा और अन्य खगोलीय पिंडों पर देशों की गतिविधियों को नियंत्रित करने वाला एक महत्वपूर्ण समझौता है और इन सभी पांच समझौतों का हस्ताक्षर भारत है। पांच समझौतों का हस्ताक्षर भारत है, लेकिन उसने केवल चार का अनुसमर्थन किया है। जो रेटिफाई किया है भारत ने, इनमें पांच में से चार को किया है। और किसको रेटिफाई नहीं किया है भारत ने? मून एग्रीमेंट की भारत ने पुष्टि नहीं की है, जो 1979 का है। तो चार पर भारत ने हस्ताक्षर किया है, पांच पर भारत ने हस्ताक्षर किया है, चार को रेटिफाई किया है और जिसको रेटिफाई नहीं किया है वो है द मून एग्रीमेंट 1979। जिस प्रकार से चंद्रमा के अन्वेषण की लगातार प्रवृत्ति बढ़ रही है, लगातार फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है, उसको ध्यान में रखते हुए आपको विशेष तौर से ध्यान रखना है कि इस समझौते को भारत ने रेटिफाई नहीं किया है और आपके एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाता है। अगली खबर पर जिस पर हमारे लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण है वो भारत और मिस्र संबंधों की है। भारत और मिस्र संबंध विशेष रूप से महत्वपूर्ण इसलिए भी हो जाते हैं कि पिछले वर्ष भारतीय प्रधानमंत्री को मिस्र ने अपने देश का सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ द नाइल से भी सम्मानित किया। ये सम्मान तब सम्मानित किया, ये सम्मान तब भारतीय प्रधानमंत्री को दिया गया जब वो पिछले साल मिस्र की यात्रा पर थे। मिस्र का विशेष रूप से महत्व है अफ्रीका के उत्तरी क्षेत्र में, क्योंकि मिस्र की जो अवस्थिति है वो भू रणनीतिक दृष्टिकोण से विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाती है। अगर हम अरब सागर और भूमध्य सागर में अपने व्यापार को बढ़ाना चाहते हैं तो उस, उसकी जो अवस्थिति है वो रेड सी से होते हुए स्वेज नहर, स्वेज नहर के माध्यम से भूमध्य सागर तक पहुंचती है और जिसमें मिस्र की विशेष भूमिका है और मिस्र को एक भू रणनीतिक दृष्टिकोण से महत्व प्रदान करती है। अगर भारत और मिस्र के संबंध भविष्य में बेहतर होते हैं तो उसमें व्यापारिक दृष्टिकोण के साथ साथ भू रणनीतिक दृष्टिकोण भी विशेष रूप से चर्चा का केंद्र आज हो जाता है। साल उन्नीस सौ सत्तानवे के बाद किसी भारतीय प्रधानमंत्री द्वारा ये मिस्र की यात्रा की गई थी, यानी काफी लंबे समय बाद आप ये देख सकते हैं कि लगभग 26 साल बाद किसी भारतीय प्रधानमंत्री द्वारा मिस्र की यात्रा की गई है और वहीं पर मिस्र का सर्वोच्च सम्मान दिया गया है। अगर आप मिस्र की भौगोलिक अवस्थिति को देख सकते हैं तो आप देख सकते हैं कि किस प्रकार भूमध्य सागर और अरब सागर को रेड सी और स्वेज कैनाल के माध्यम से जोड़ने वाले क्षेत्र में ये पड़ता है।
उत्तरी अफ्रीका के साथ साथ तो विशेष रूप से महत्व है ही, लेकिन ये यूरोप और मध्य एशिया और अफ्रीका के बीच एक महत्वपूर्ण रणनीतिक स्थिति भी इस देश की स्थित है और इसलिए भारत और मिस्र के साथ अगर संबंध ज्यादा बेहतर होते हैं तो वो भारत के लिए रणनीतिक दृष्टिकोण से महत्व रखते हैं। भारत और मिस्र के बीच कृषि, पुरातत्व और पुरावशेष तथा प्रतिस्पर्धी कानून के क्षेत्र में तीन समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर हुए। इन समझौता ज्ञापनों का जो उद्देश्य था वो उद्देश्य था इन दोनों देशों में या क्षेत्रों में सहयोग स्थापित करना इन क्षेत्रों के अंतर्गत। द्विपक्षीय व्यापार की अगर हम बात करें तो वर्ष 2022-23 में मिस्र के साथ भारत का जो व्यापार है वो 6061 मिलियन अमेरिकी डॉलर का रहा, जो पिछले वर्ष की तुलना में 17% किसी न किसी प्रकार से कम रहा। इस कमी का कारण है कोविड नाइन्टीन। तो कोविड नाइन्टीन के दौरान जिस प्रकार से अलग-अलग देशों के बीच व्यापार की मात्रा में गिरावट आई थी, लेकिन धीरे-धीरे अब ये गति प्रदान धीरे-धीरे अपने प्रगतिमान है। इस व्यापार का लगभग एक तिहाई हिस्सा पेट्रोलियम से संबंधित है। तो एक तिहाई हिस्सा अगर पेट्रोलियम से संबंधित है तो ये दिखाता है कि दोनों देशों के बीच विभिन्न आर्थिक क्षेत्रों में विस्तार की संभावनाएं मौजूद हैं, यानी उनको अलग-अलग आर्थिक गतिविधियों में भी, भी विस्तारित किया जाना चाहिए। वर्ष 2022-23 में भारत मिस्र का छठा सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार था और मिस्र भारत का अड़तीसवां सबसे बड़ा भागीदार था। भारत ने मिस्र में 50 परियोजनाओं में निवेश किया है और जिसका कुल मूल्य 3.15 बिलियन अमेरिकी डॉलर है। मिस्र ने भारत में 37 मिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश किया है। तो दोनों देशों के बीच निवेश संबंध भी बेहतर हो रहे हैं। जहां तक हम रक्षा संबंधों की बात करते हैं तो रक्षा संबंधों में दोनों देशों की वायु सेनाओं ने 1960 के दशक में लड़ाकू विमानों के विकास पर सहयोग किया। भारतीय पायलटों ने 1960 के दशक से 1980 के दशक के मध्य तक मिस्र के अपने समकक्षों को प्रशिक्षित भी किया। भारतीय वायुसेना, इंडियन एयरफोर्स और मिस्र की वायुसेना दोनों ही फ्रांसीसी राफेल लड़ाकू जेट से युक्त हैं, यानी जो इनको फ्रांस से प्रदान किए गए हैं, भारत को भी और मिस्र को भी प्रदान किए गए हैं। वर्ष 2022 में दोनों देशों के बीच एक एक समझौते पर हस्ताक्षर किए गए, जिसके तहत सैन्य अभ्यास में भाग लेने और प्रशिक्षण में सहयोग करने का निर्णय किया गया है। भारतीय सेना और मिस्र की सेना के बीच पहला संयुक्त विशेष बल अभ्यास, अभ्यास चक्रवात वन, जिसके नाम जिस नाम से जाना जाता है, 14 जनवरी 2023 को राजस्थान के जैसलमेर में संपन्न हुआ। यह विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। पहला संयुक्त विशेष बल अभ्यास है, कहां संपन्न हुआ? जैसलमेर में संपन्न हुआ। और इस अभ्यास का नाम क्या है? अभ्यास चक्रवात वन के नाम से इसको जाना जाता है।
एक और घटना विशेष रूप से महत्वपूर्ण रही हाल ही में, जिसको हम अटलांटिक घोषणा के नाम से जानते हैं। अटलांटिक घोषणा के बारे में अगर हम बात करें कि ये हाल फिलहाल में चर्चा में क्यों रहा, क्योंकि संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के साथ साथ संयुक्त यूनाइटेड किंगडम दोनों ने 20वीं शताब्दी में अलग अलग अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं को घटनाओं को अपने सहयोग के माध्यम से निर्धारित करने का प्रयास किया है। हाल ही के दिनों में इन दोनों देशों के संबंधों में कई मुद्दों पर आपसी असहमति भी देखी गई, लेकिन दोनों देश एक दूसरे के सबसे बड़े भागीदारों के रूप में जाने जाते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका और यूनाइटेड किंगडम ने 21वीं सदी की यूएस यूके आर्थिक साझेदारी के लिए अटलांटिक घोषणा की घोषणा की है। इसका उद्देश्य क्या है? इस घोषणा का उद्देश्य है कि वर्तमान युग की यानी 21वीं शताब्दी की जो चुनौती है उससे प्रभावी ढंग से निपटा जा सके, उसका समाधान किया जा सके और दोनों देशों के बीच लंबे समय से चले आ रहे गठबंधन को अनुकूलित कर किया जा सके, अनुकूलित किया जा सके यानी हाल फिलहाल की जो चुनौतियां हैं उनसे निपटने के लायक उसको बनाया जा सके, अनुकूल बनाया जा सके। इसी प्रकार से अगर हम बात करें सुदृढ़ करना, इन संबंधों को सुदृढ़ करना भी इस घोषणा का उद्देश्य है। और फिर से 21वीं शताब्दी की जो महत्वपूर्ण चुनौतियां हैं उनको ध्यान में रखते हुए इन संबंधों को सुधारना और उनकी कल्पना करना इसके अंतर्गत शामिल है। नई घोषणा के साथ दोनों देशों ने रक्षा, सुरक्षा, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, आर्थिक क्षेत्रों में अपने सहयोग को मजबूत करने का निर्णय किया है। पहले से ही ये संबंध मजबूत हैं, लेकिन जैसे जैसे अलग अलग क्षेत्रों में, विशेष रूप से विज्ञान और प्रौद्योगिकी में, रोबोटिक्स टेक्नोलॉजी में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में जिस प्रकार से तेजी से परिवर्तन आ रहे हैं, तो उसको ध्यान में रखते हुए अलग अलग देश अपने आर्थिक संबंधों को विस्तारित कर रहे हैं और नई दिशा भी दे रहे हैं। तो इस घोषणा में भी इन चीजों का ध्यान रखा गया है। अटलांटिक घोषणा पत्र रणनीतिक निर्भरता को कम करते हुए एक लचीली लचीली यानी एक फ्लेक्सिबिलिटी दोनों संबंधों, दोनों देशों के संबंधों में एक फ्लेक्सिबिलिटी आए, विविध और सुरक्षित आपूर्ति श्रृंखला बनाने पर केंद्रित है। इस साझेदारी का उद्देश्य क्या है? इस साझेदारी का उद्देश्य है साझा विकास को बढ़ावा देना, रोजगार के अवसर पैदा करना और समुदायों के उत्थान के लिए ऊर्जा संक्रमण और तकनीकी सफलताओं का हल तलाशना, उसका लाभ उठाना। जैसा कि आप जानते हैं कि जैसे जैसे विश्व कार्बन जीरो कार्बन के उद्देश्य को प्राप्त करने का प्रयास कर रहा है, वैसे वैसे एक ऊर्जा के ट्रांजिशन की भी आवश्यकता है। यानी जीवाश्म ईंधन के आधार पर जो ऊर्जा की आवश्यकताएं इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के बाद अलग अलग देश प्राप्त कर रहे थे, अब धीरे धीरे कोशिश की जा रही है कि हरित प्रौद्योगिकी के आधार पर अपनी ऊर्जा की आवश्यकताओं को पूरा किया जा सके और नवीकरणीय ऊर्जा संसाधनों के माध्यम से प्राप्त होने वाली ऊर्जा के दायरे को बढ़ाया जा सके, उसके प्रतिशत को बढ़ाया जा सके, उसी के आधार पर अपनी जरूरतों को पूरा किया जा सके। इसी के ध्यान में ध्यान में रखते हुए अलग अलग देश ऊर्जा संक्रमण के दौर से गुजर रहे हैं, तो इसमें भी इस बात को ध्यान में रखा गया है अटलांटिक घोषणा के अंतर्गत। अगर आप इसकी अवस्थिति देखें तो आप यह देख सकते हैं कि अमेरिका की अवस्थिति है और ये यूनाइटेड किंगडम की अवस्थिति है। दोनों देश अटलांटिक ओशन इन दोनों देशों के बीच में है और 20वीं शताब्दी में इन दोनों देशों ने विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के निर्माण के साथ साथ अलग अलग अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं को प्रभावित करने का प्रयास किया है और अटलांटिक संधि, अटलांटिक चार्टर इसमें विशेष रूप से महत्वपूर्ण रहा है। अटलांटिक घोषणा कार्य योजना क्या है? इसको अडेप्ट के नाम से जाना जाता है और श्रमिकों, व्यवसायों, जलवायु और राष्ट्रीय सुरक्षा को प्राथमिकता देते हुए आर्थिक विकास, प्रतिस्पर्धात्मक यानी कंपटीशन और लचीलेपन यानी फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ावा देने के लिए एक व्यापक रणनीति निर्धारित करता है। ये योजना में पांच प्रमुख स्तंभ शामिल किए गए हैं और समय के साथ इसकी प्रगति और महत्वाकांक्षा बढ़ाने के लिए नियमित स्तर पर उच्च स्तरीय बैठकों की भी परिकल्पना की गई है, ताकि जो निर्णय लिए जा रहे हैं वो कितने कारगर जमीनी स्तर पर हो रहे हैं उसका भी एक निर्धारण किया जा सके। पांच स्तंभ कौन से हैं? पांच स्तंभों में पहला स्तंभ है महत्वपूर्ण और उभरती प्रौद्योगिकियों में नेतृत्व प्रदान करना। तो जितने, जैसा अभी आपको बताया गया कि robots, robotics technology, artificial intelligence बहुत तेजी से उभरती हुई प्रौद्योगिकी है जो अर्थव्यवस्था के अलग अलग क्षेत्रों को प्रभावित करने के अलावा रक्षा क्षेत्रों को भी बड़े स्तर पर आने वाले समय में प्रभावित कर सकते हैं और इसलिए इन टेक्नोलॉजी में नेतृत्व प्रदान करने के लिए लगातार इनमें उन्नत हासिल, एडवांसमेंट हासिल करने के लिए एक नेतृत्व प्रदान करने की परिकल्पना की गई है। कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी artificial intelligence, quantum computing, biotechnology, उन्नत विनिर्माण जैसे क्षेत्रों में सर्वोत्तम प्रथाओं को दोनों देश साझा करने की परिकल्पना करते हैं। आर्थिक सुरक्षा और प्रौद्योगिकी संरक्षण पर सहयोग की बात की गई है। ये एक महत्वपूर्ण स्तंभ है। इसमें साइबर सुरक्षा, आपूर्ति श्रृंखलाओं को सुनिश्चित करना, उनमें लचीलेपन को बनाए रखना, प्रौद्योगिकी प्रशासन यानी टेक्नोलॉजी गवर्नेंस पर जानकारी और सर्वोत्तम प्रथाओं को दोनों देश के अंतर्गत साझा करना भी इसके अंतर्गत एक महत्वपूर्ण स्तंभ के रूप में शामिल किया गया है। आर्थिक सुरक्षा और प्रौद्योगिकी संरक्षण पर सहयोग की परिकल्पना की गई है और ये महत्वपूर्ण स्तंभ है। इसमें साइबर सुरक्षा, आपूर्ति श्रृंखला और प्रौद्योगिकी प्रशासन, माफ कीजिएगा ये दोबारा उसी प्रकार का तथ्य आ गया है, तो हमारा जो अगला तथ्य होगा वो होगा समावेशी और जिम्मेदार डिजिटल परिवर्तन पर साझेदारी। डिजिटल अर्थव्यवस्था के लिए व्यक्तियों की तैयारी को सुनिश्चित करना ताकि उनके अंतर्गत भी व्यक्तिगत तैयारी का क्या मतलब हुआ, व्यक्तियों की तैयारी का मतलब यह हुआ कि वो डिजिटल टेक्नोलॉजी, उभरती हुई डिजिटल टेक्नोलॉजी के प्रति एक प्रकार से परिचित हो सके, उसका इस्तेमाल करने में सक्षम हो सके और जो हाल फिलहाल की जितने भी परिवर्तन आ रहे हैं उनको, उनके प्रति अपने आप को अनुकूलित कर सके। इसका मतलब यह हुआ तो उसमें कौशल प्रशिक्षण प्रदान करना और उसके माध्यम से एक कार्य बल को विकसित करना और इन सब उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए दोनों देशों के बीच सहयोग स्थापित करना भी एक महत्वपूर्ण स्तंभ है। इसके अलावा चौथा स्तंभ है कि भविष्य की स्वच्छ ऊर्जा अर्थव्यवस्था का निर्माण करना। जैसा कि अभी आपको बताया गया था, नेट जीरो कार्बन के लक्ष्य को वर्ष 2050 तक प्राप्त करने का सामान्य तौर से लक्ष्य रखा गया है। कोप 28 की बैठक जो दुबई में नवंबर दिसंबर 2023 में संपन्न हुई थी और इसमें इसके लिए जरूरी है कि हरित टेक्नोलॉजी को अपनाया जाए, स्वच्छ ऊर्जा अर्थव्यवस्था का निर्माण किया जाए, तो इसको भी एक स्तंभ के रूप में शामिल किया गया है। रक्षा क्षेत्र में, स्वास्थ्य सुरक्षा के क्षेत्र में और अंतरिक्ष के क्षेत्र में गठबंधन को मजबूत करना भी एक महत्वपूर्ण स्तंभ है। यूके यूएस साझेदारी के जो प्रमुख स्तंभ हैं, सामान्य तौर से इन दोनों देशों के बीच एक ऐतिहासिक महत्व के संबंध रहे हैं और दोनों ही देशों के बीच साझेदारी ने वैश्विक मुद्दों पर नेतृत्व करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। 1941 में अटलांटिक चार्टर हमारे सामने आया था। 1941 में अटलांटिक चार्टर पर हस्ताक्षर ने नियम आधारित अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था की एक नींव रखी थी। अगली जो खबर है, अगली खबर यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन से जुड़ी हुई है और यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन यूएन की एक महत्वपूर्ण एजेंसी है, एक महत्वपूर्ण विशिष्ट एजेंसी है। ये चर्चा में इसलिए रही है कि इसने वैश्विक डाक नेटवर्क का उपयोग करके सीमा पार यानी बॉर्डर पार प्रेषण के, कम्युनिकेशंस के यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी यूपीआई के एकीकरण का मूल्यांकन करने की एक योजना की घोषणा की है। और इस मूल्यांकन की जो योजना है, इसका जो उद्देश्य है वो है सुरक्षित और कुशल अंतर्राष्ट्रीय धन हस्तांतरण की सुविधा में यूपीआई की क्षमता का पता लगाना, यानी यूनाइटेड इंटरफेस पेमेंट यूपीआई। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले एक दशक में भारत में यूपीआई पेमेंट्स के माध्यम से एक व्यक्ति द्वारा दूसरे व्यक्ति को जो धन हस्तांतरण है उसकी गति बेहद ज्यादा बढ़ गई है। तो उसके संभावनाओं को पता लगाना है कि इस मूल्यांकन का उद्देश्य है कि सुरक्षित और कुशल अंतर्राष्ट्रीय धन हस्तांतरण की सुविधा में यूपीआई की क्षमता क्या हो सकती है, इसका पता लगाने के लिए ही एक मूल्यांकन की योजना की घोषणा यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन के माध्यम से की गई है। यूपीआई को यूपीयू यानी यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन के साथ एकीकृत करने के लाभ क्या हो सकते हैं? जैसा कि आप जानते हैं कि यूपीआई एक सुरक्षित, सुविधाजनक और वास्तविक समय पर भुगतान का अनुभव प्रदान करता है, सीमा पार प्रेषण के लिए एक आशाजनक मंच बनाता है, यानी बॉर्डर पार भी क्या इस प्रकार का धन का प्रेषण किया जा सकता है, तो उसका धन का प्रेषण किया जा सकता है, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान पर इसको भेजा जा सकता है। क्या ये एक महत्वपूर्ण मंच हो सकता है? व्यापक पहुंच और बुनियादी ढांचे वाले वैश्विक डाक नेटवर्क का लाभ उठाकर यूपीआई सक्षम प्रेषण की पहुंच को और बढ़ाया जा सकता है। यह जो पहल है वो विश्व स्तर पर कुशल और समावेशी डाक सेवाओं को बढ़ावा देने के यूपीआई यूपीयू यानी यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन के लक्ष्य के अनुरूप है। डाक चैनलों के साथ यूपीआई का एकीकरण व्यक्तियों के लिए एक विश्वसनीय और सुलभ प्रेषण समाधान प्रदान करता है और खासकर दूर दराज के क्षेत्रों में जहां पारंपरिक बैंकिंग सेवाएं सीमित हैं या उपलब्ध ही नहीं है, अगर वहां पर आप यूपीआई यूपीआई पेमेंट सिस्टम को स्थापित कर देते हैं तो ये अपने आप में उस क्षेत्र में आर्थिक एकीकरण के साथ साथ आर्थिक गतिविधियों के विस्तार के लिए महत्वपूर्ण कारक बन सकता है और इसी को ध्यान में रखते हुए इस योजना की घोषणा की गई है।
यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन के सामान्य तथ्यों को भी जानना विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। जैसा कि अभी आपको बताया गया था कि संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के लिए डाक क्षेत्र का प्राथमिक मंच भी है। यूपीयू दूसरा सबसे पुराना अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। यूपीयू की स्थापना 1874 में बर्न की संधि के माध्यम से की गई थी। ये महत्वपूर्ण तथ्य है और आपके एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो जाता है। इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के बर्न में स्थित है। चार निकाय इसके अंतर्गत शामिल हैं। कौन-कौन से? कांग्रेस, प्रशासन परिषद, पोस्टल ऑपरेशंस काउंसिल और अंतर्राष्ट्रीय ब्यूरो। यह टेलीमेटिक्स और एक्सप्रेस मेल सेवा सहकारी समितियों की देखरेख करता है। ये इसके बारे में कुछ सामान्य तथ्य हैं। संयुक्त राष्ट्र का कोई भी सदस्य यूपीयू यानी यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन का सदस्य बन सकता है, लेकिन संयुक्त राष्ट्र के गैर सदस्य देश कम से कम दो तिहाई सदस्य देशों द्वारा अनुमोदित होने पर यानी अप्रूवल प्राप्त करने पर ही यूपीयू में शामिल हो सकते हैं। इसमें सदस्यों की संख्या कितनी है यूपीयू में? एक सौ बानवे सदस्यों की संख्या है और भारत 1876 में यूपीयू में शामिल हुआ था। इसकी भूमिका और कार्यों की अगर हम बात करें तो ये सदस्य देशों और वैश्विक डाक प्रणाली के बीच डाक नीतियों का क्या करता है? कोऑर्डिनेशन करता है, उनका समन्वय करता है। संघ अंतर्राष्ट्रीय मेल एक्सचेंजों के लिए नियम निर्धारित करता है और मेल पार्सल और वित्तीय सेवाओं की मात्रा में वृद्धि को प्रोत्साहित करने के लिए सिफारिशें भी करता है। इसका जो महत्वपूर्ण उद्देश्य है, महत्वपूर्ण उद्देश्य यह है कि ग्राहकों के लिए सेवा की गुणवत्ता में सुधार करना और अंतर्राष्ट्रीय डाक संचालन में दक्षता को बढ़ावा देना, अंतर्राष्ट्रीय डाक संचालन में एफिशिएंसी को बढ़ावा देना इसका विशेष रूप से महत्वपूर्ण उद्देश्य है। अगली जो खबर है वो भारत और फ्रांस संबंधों की है और भारत फ्रांस संबंध विशेष रूप से इसलिए महत्वपूर्ण हो जाते हैं कि वर्ष 2024 में रिपब्लिक डे पर जो हमारे मुख्य अतिथि थे वो फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन थे और वर्ष 2023 जुलाई में जो फ्रांस में बैस्टिल डे परेड होती है उसमें मुख्य अतिथि भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे। भारत और फ्रांस दोनों एक दूसरे के व्यापक रणनीतिक संबंधों को भी रिफ्लेक्ट करते हैं। भारत और फ्रांस एक दूसरे के रणनीतिक साझेदार भी हैं, तो दोनों देशों के संबंधों को जानना विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाता है। अगर हम फ्रांस की अवस्थिति देखें तो आप देख सकते हैं कि फ्रांस पश्चिमी यूरोप का एक महत्वपूर्ण देश है, आर्थिक ताकत माना जाता है और आर्थिक ताकत से ज्यादा ये यूरोप की सबसे फॉर्मिडेबल रक्षा ताकत माना जाता है, जिसका जो रक्षा इंफ्रास्ट्रक्चर है वो विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। और भारत और फ्रांस के बीच राफेल समझौते के माध्यम से राफेल फाइटर जेट का भारत में आना दोनों देशों के बीच रक्षा सहयोग को रिफ्लेक्ट भी करता है, उसका एक महत्वपूर्ण प्रतिबिंब भी है। तो आप देख सकते हैं कि दोनों देशों के बीच हाल ही में काफी आवागमन हुआ। साल 2023 में भारतीय प्रधानमंत्री बैस्टिल डे परेड में सम, शामिल हुए और वर्ष 2024 के गणतंत्र दिवस में चीफ गेस्ट के रूप में राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन दोनों देश के शामिल हुए।
जब भारत के प्रधानमंत्री बैस्टिल डे परेड में शामिल हुआ तो भारतीय तीर त्रिसेवाएं यानी भारत की जो आर्मी है, भारत की जो नेवी है, भारत की जो एयरफोर्स है, उसके मार्चिंग दल ने इसमें भाग लिया और भारतीय वायुसेना के राफेल जेट भी फ्लाई फ्लाई पास्ट में शामिल हुए। इस दौरान भारत और फ्रांस ने भारत फ्रांस संयुक्त रक्षा अभ्यास की बढ़ती अंतर संचालनीयता, इसका मतलब इंटरऑपरेबिलिटी पर संतोष व्यक्त करते हुए द्विपक्षीय सहयोग पर चर्चा की है और साथ ही दोनों देशों के बीच रणनीतिक साझेदारी की 25वीं वर्षगांठ भी का भी इसके दौरान जश्न मनाया गया। भारत और फ्रांस दोनों देश रणनीतिक संबंधों को स्थापित करने की 25वीं वर्षगांठ भी मना रहे हैं। इन दोनों देशों के बीच संबंधों को और जानने के लिए हमें जरूरी है कि इनके बीच के सामान्य तथ्यों को हम जानें। भारत फ्रांसीसी संबंधों की एक सदी की ओर शीर्षक वाला संयुक्त वक्तव्य दो तक द्विपक्षीय संबंधों की दिशा तय करता है, जो दोनों देशों के बीच एक मील का पत्थर है। अगर दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय बैठक की मुख्य विशेषताओं पर बात करें तो वो है दक्षिण पश्चिम हिंद महासागर में सहयोग की गहनता। जैसा कि अभी आपको बताया गया था कि हिंद प्रशांत क्षेत्र में एक स्थिरता का वातावरण बनाने के लिए, एक सहयोग का वातावरण बनाने के लिए, एक फ्रीडम ऑफ नेविगेशन को सुनिश्चित करने के लिए भारत विश्व के अलग-अलग देशों के साथ अपने रक्षा सहयोग को बढ़ावा देने का प्रयास कर रहा है। फिलीपींस के साथ भारत के बढ़ते संबंध भी उसी का एक रिफ्लेक्शन है और इसी प्रकार से हिंद प्रशांत महासागर में फ्रांस उसका एक महत्वपूर्ण रणनीतिक साझेदार हो सकता है, खासतौर से भारत जिस स्तर पर फ्रांस से अपने रक्षा सामान खरीदता है। तो दक्षिण पश्चिम हिंद महासागर में सहयोग की गहनता इसमें प्रकट की गई। दोनों देश 2020 और 2022 में फ्रांसीसी द्वीप क्षेत्र रीयूनियन से किए जाने वाले संयुक्त निगरानी मिशनों के आधार पर दक्षिण पश्चिम हिंद महासागर में सहयोग तेज करने पर सहमत हुए। तो दक्षिण पश्चिम हिंद महासागर में एक महत्वपूर्ण द्वीप रीयूनियन द्वीप जिसको जाना जाता है वो फ्रांस के ही अधिकार क्षेत्र में है। तो वहां से संयुक्त निगरानी मिशनों के आधार पर दक्षिण पश्चिम हिंद महासागर में सहयोग स्थापित करने के अंतर्गत दोनों देश सहमत हुए हैं। यह सहयोग जो है वो संचार के रणनीतिक समुद्री मार्गों की सुरक्षा में सकारात्मक योगदान देता है। जहां तक बात हम इंडो पैसिफिक साझेदारी की करते हैं तो दोनों पक्षों ने साझा दृष्टिकोण के आधार पर, कॉमन दृष्टिकोण के आधार पर हिंद प्रशांत क्षेत्र में लंबे समय से चली आ रही साझेदारी को गहरा करने की प्रतिबद्धता जताई और क्षेत्र में अपने जुड़ाव की बढ़ती प्रकृति पर संतोष व्यक्त किया। रक्षा और सुरक्षा साझेदारी की अगर हम बात करते हैं तो हिंद प्रशांत क्षेत्र में भारत और फ्रांस के बीच रक्षा और सुरक्षा साझेदारी को उनके सहयोग की आधारशिला के रूप में रेखांकित किया गया। इस साझेदारी में द्विपक्षीय, बहुराष्ट्रीय, क्षेत्रीय और संस्थागत पहलुओं की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल है, खासकर हिंद महासागर क्षेत्र में जहां नेताओं ने संयुक्त त्रिसेवा अभ्यास और विशेष रूप से समुद्री क्षेत्र में समता बढ़ाने पर चर्चा की है। अगर हम त्रिपक्षीय सहयोग की बात करते हैं तो दोनों देश ऑस्ट्रेलिया के साथ त्रिपक्षीय सहयोग को पुनर्जीवित करने और संयुक्त अरब अमीरात यूएई के साथ सहयोग को गहरा करने और साथ ही क्षेत्र में नई त्रिपक्षीय साझेदारी तलाशने के लिए दोनों देश प्रतिबद्ध हैं। तो दोनों देश त्रिपक्षीय संबंधों को भी स्थापित करना चाहते हैं। एक तरफ भारत और फ्रांस ऑस्ट्रेलिया के साथ त्रिपक्षीय संबंधों को विकसित करने का प्रयास कर रहे हैं और दूसरी तरफ संयुक्त अरब अमीरात के साथ भी त्रिपक्षीय संबंधों को स्थापित करने का प्रयास किया जा रहा है। जून 2023 में भारत, फ्रांस और यूएई समुद्री साझेदारी अभ्यास का पहला संस्करण ओमान की खाड़ी में किया गया और एक महत्वपूर्ण रणनीतिक साझेदारी को प्रकट करता है और विशेष रूप से महत्वपूर्ण है आपके एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से, चाहे वो एग्जामिनेशन प्रारंभिक परीक्षा हो और चाहे मुख्य परीक्षा हो। दोनों देशों के बीच अंतरिक्ष सहयोग पर भी बात हुई और दोनों देशों ने रणनीतिक अंतरिक्ष वार्ता की शुरुआत की। रक्षा अंतरिक्ष सहयोग पर एक आशय पत्र भी हस्ताक्षर किया गया और उपग्रह प्रक्षेपण मिशन के लिए इसरो की न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड और फ्रांस की एरियन स्पेस के बीच भी एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुए। दोनों देशों के नेताओं ने सह विकास, को डेवलपमेंट, निर्माण और उपग्रहों के प्रक्षेपण सहित अंतर्राष्ट्रीय सहयोग बढ़ाने के प्रति समर्पण व्यक्त किया गया। भारत और फ्रांस के बीच अलग-अलग सेनाओं के बीच संयुक्त अभ्यास भी आयोजित किए जाते हैं। जैसे दोनों देशों की आर्मी के बीच जो अभ्यास किया जाता है, अभ्यास शक्ति अभ्यास किया जाता है, एक्सरसाइज शक्ति की जाती है। नेवी के बीच, दोनों देशों की नेवी के बीच वरुण अभ्यास किया जाता है और दोनों देशों की एयरफोर्स के बीच गरुड़ अभ्यास किया जाता है। दोनों देशों के बीच ये बढ़ते तालमेल को भी प्रदर्शित करता है। पिछले साल एक खबर विशेष रूप से चर्चा में रही और वो ये रही कि यूनेस्को में फिर से अमेरिका शामिल हो गया है। ट्रंप शासन के दौरान उसने यूनेस्को से बाहर निकलने का फैसला किया था और जब से यूनेस्को की स्थापना हुई है तब से अमेरिका इस घटना को कई बार अंजाम देता रहा है, यानी उसने यूनेस्को को कई बार छोड़ा है और फिर से वो उसमें शामिल हुआ है। वहां के किसी न किसी तरह से प्रशासन, अलग-अलग प्रशासन में एक इस पर नीतिगत अभाव, एक स्पष्ट नीतिगत अभाव के कारण। तो बीते साल संयुक्त राज्य अमेरिका यूनेस्को यानी संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन में फिर से शामिल हुआ वर्ष 2023 में। संयुक्त राज्य अमेरिका शुरू में 1945 में यूनेस्को में शामिल हुआ था। इसे शिक्षा, विज्ञान और संस्कृति में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देने के एक महत्वपूर्ण मंच के रूप में जाना जाता है। किससे जाना जाता है? यूनेस्को को जाना जाता है। कई बार यूनेस्को की सदस्यता छोड़ने और अपनाने के बाद एक बार फिर से साल 2017 में ट्रंप प्रशासन के तहत अमेरिका ने यूनेस्को को उससे पूरी तरह से हटने का फैसला लिया था। जैसा कि अभी आपको बताया गया कि यूनेस्को से कई बार अमेरिका पहले भी हट चुका है। अमेरिका के यूनेस्को में पुनः शामिल होने का महत्व क्या है? महत्व इस कारण से है क्योंकि यूनेस्को में 22 प्रतिशत की फंडिंग का योगदान अमेरिका द्वारा दिया जाता है। इसी प्रकार से अमेरिका पर्याप्त संसाधन, विशेषज्ञता यानी स्पेशलिटी और प्रभाव लाता है इन क्षेत्रों में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को चलाने और वैश्विक एजेंडे को आकार देने में भी मदद कर सकता है, यानी एक प्रकार से वैश्विक नेतृत्व भी, एक ग्लोबल लीडरशिप का भी उसका योगदान रहता है। साथ ही चीन को संतुलित करना विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। अमेरिका का यूनेस्को में पुनः शामिल होना उसे संगठन के भीतर चीन के बढ़ते प्रभाव को प्रतिसंतुलित करने की अनुमति प्रदान करेगा। अगर हम इसमें बहुपक्षीय जुड़ाव की बात करते हैं तो यह कदम जो है अमेरिका का वापस आना अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के महत्व को सुदृढ़ करता है कि विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय मंचों के अंतर्गत, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय सहयोग स्थापित होना चाहिए और अन्य सदस्य देशों के साथ राजनयिक संबंधों को भी मजबूत बनाता है। सांस्कृतिक विरासत का संरक्षण यानी यूनेस्को दुनिया भर में सांस्कृतिक सांस्कृतिक विरासत स्थलों के संरक्षण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जलवायु परिवर्तन और सतत विकास का अगर हम बात करें तो इन पहलों में अमेरिका की फिर से भागीदारी जलवायु परिवर्तन को कम करने, जैव विविधता का संरक्षण करने और टिकाऊ प्रथाओं को बढ़ावा देने के वैश्विक प्रयासों को बढ़ा सकती है। यूनेस्को के बारे में कुछ सामान्य तथ्यों को जानना भी विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। तो सामान्य तथ्य यह है कि ये यूनाइटेड नेशंस की एक विशिष्ट एजेंसी है जो शिक्षा, विज्ञान, संस्कृति जैसे मुद्दों पर अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के माध्यम से शांति स्थापना का निर्माण करती है। अगर हम इसके मुख्यालय की बात करते हैं तो इसका जो मुख्यालय है वो फ्रांस के पेरिस में है, फ्रांस की राजधानी के राजधानी में स्थित है और इसमें सदस्य देशों की संख्या एक सौ पिचानवे, वन नाइन्टी फाइव है। आठ सहयोगी देश भी 195 के अलावा है। इसका जो मुख्य उद्देश्य है यानी यूनेस्को का मुख्य उद्देश्य है गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना और आजीवन सीखना, सतत विकास के लिए विज्ञान विज्ञान, ज्ञान और नीति जुटाना और साथ ही उभरती सामाजिक और नैतिक चुनौतियों का समाधान प्रदान करना। इस प्रकार से यूनेस्को एक महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संगठन या आप कह सकते हैं संयुक्त राष्ट्र की एक महत्वपूर्ण विशिष्ट एजेंसी है और इसमें अमेरिका का शामिल होना विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाता है, खासतौर से जिस प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय संगठन में अमेरिका के शामिल न होने के कारण चीन का प्रभाव बढ़ रहा था। तो इस प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय संबंध से संबंधित दूसरा एपिसोड आपके सामने था। हमारे, हमें पूरी उम्मीद है कि current affairs Revision series आपको पसंद आ रही होगी। रोज दोपहर ये दो बजे आपके सामने आ रही है ताकि आपकी जून महीने में होने वाली यूपीएससी सिविल सेवा की जो परीक्षा है उसको आप एक अपनी तैयारी को एक आधार प्रदान कर सके, सुदृढ़ता प्रदान कर सके और आप अपनी एग्जामिनेशन को क्वालिफाई कर सकें। फिर से एक नए सेशन में आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।